नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। फिल्म एनिमल में अब तक रणबीर कपूर के कुछ सीन्स को लेकर विवाद चल रहा था। वहीं अब बॉबी देओल के एक सीन को लेकर लोग सवाल उठा रहे हैं। दरअसल फिल्म में बॉबी देओल और उनकी पत्नी का किरदार निभा रही एक्ट्रेस मानसी तक्षक के बीच एक मैरिटल रेप सीन दिखाया गया है। क्योंकि मानसी बॉबी से उनतीस साल छोटी है, इस पर लोगों का कहना है कि बॉबी को अपने से इतनी छोटी लड़की के साथ ऐसे सीन करने में अजीब नहीं लगा। इस पर बॉबी ने जवाब देते हुए कहा कि मुझे सीन शूट करते हुए किसी तरह की झिझक नहीं हुई। बॉबी देओल ने कहा कि वह किरदार एक खूंखार पति का था जो अपनी पत्नी के साथ बुरा व्यवहार करता है। मैंने केवल उस किरदार को सही तरीके से निभाया है। उन्होंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि मुझे सीन करने में किसी तरह की परेशानी नहीं हुई। फिल्म में बॉबी देओल और मानसी की शादी का सीन चल रहा होता है। उसी समय अबरार को उसके भाई की मौत का पता चलता है। वह गुस्से से पागल हो जाता है। यह सुनकर सबसे पहले वह अपने मैनेजर को बेरहमी से मार देता है। उसके बाद दुल्हन बनी मानसी और असॉल्ट करता है। इतना ही नहीं, इसके बाद वह अपने दोनों पत्नियों को भी बुलाता है। जब वह उसकी बात नहीं मानती तो वह उन पर हाथ उठाता है। इस फिल्म में काम करने के बाद मानसी तक्षक भी चर्चा में है। फिल्म में बहुत ही कम समय के लिए उनको दिखाया गया है। मानसी को शादी के सीन के बाद फिल्म में नहीं दिखाया गया। जब उन्होंने ये फिल्म की थी उस समय सोशल मीडिया पर उनके फॉलोअर्स केवल आठ से नौ हज़ार थे। फिल्म रिलीज के बाद से उनके फॉलोअर्स में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।